Welcome friends to my YouTube channel KT Kapil Talreja. Kindly subscribe, like and share. Watch till end. Friends, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप online approval for economiser manufacture कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको गूगल में जाना है, आपको वहाँ पे टाइप करना है aaplesarkar.mahaonline.gov.in। तो फ्रेंड्स, जब आप इसको ओपन करते हैं कुछ इस तरह से आपका पेज ओपन होता है। यहाँ पे लिखा है दोस्तों Maharashtra right to public services act. ठीक है दोस्तों, यहाँ पे थोड़ा सा मैं स्क्रॉल कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए दोस्तों, जो भी नए यूज़र हैं उनके न्यू यूज़र रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ रहा है। इसमें आप कैसे रजिस्ट्रेशन करना है मैं आपको इसी वीडियो में थोड़ा आगे चल के बता देता हूँ। सबसे पहले दोस्तों आप एक नोटबुक और पेन ले लीजिए, क्योंकि जो भी आपको सर्टिफिकेट निकालना है उसका डिपार्टमेंट आपको लिख के रखना पड़ेगा, क्योंकि जब भी आप साइन अप करेंगे उसके बाद आप साइन इन करेंगे तो वो डिपार्टमेंट के थ्रू ही आपको जाना पड़ेगा सर्टिफिकेट निकालने के लिए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे लिखा हुआ है Approval For economiser manufacturer. ये डिपार्टमेंट अगर आप देखेंगे तो ये लेबर डिपार्टमेंट में आता है, आप लिख लेना दोस्तों। ठीक है दोस्तों, Approval For economiser manufacture. तो इसमें दोस्तों जो आपको डॉक्यूमेंटेशंस लगने वाले हैं मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे सर्टिफिकेट का नाम आ गया है approval and renewal of manufacturer, erector, repairer and pipe fabricator. Required documents, other documents, any one, SSI unit, a copy of certificate. दूसरा आपको लगेगा दोस्तों a map of area of fabrication, both covered, uncovered, showing both plan and evaluation details. ठीक है दोस्तों, उसके बाद दोस्तों नीचे जो डॉक्यूमेंटेशंस हैं वो सब आपको देने हैं। List of man power, welder certificate, list of welder details, list of previous work carried out, list of tools and tackles with technical specification, make, capacity etc. NOC obtained from local authority MIDC to undertake manufacturing activity, approval plan of workshop showing the location of all machines and equipments covering all the space area. ठीक है दोस्तों, तो नीचे मैं जब यहाँ पे अप्लाई करूंगा तो ये मुझे रजिस्ट्रेशन के लिए बोलेगा। तो रजिस्ट्रेशन कैसे करना है मैं एक बार आपको बता देता हूँ दोस्तों।
FRIENDS, अगर आप इसमें नए हैं तो आप कैसे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं aaple sarkar में, मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको न्यू रजिस्ट्रेशन का आ रहा है ऑप्शन आ रहा है, न्यू यूज़र रजिस्ट्रेशन here. तो इसमें देखिए दोस्तों, जब भी आप ओपन करते हैं तो उसमें आपको ऑप्शन 1 और ऑप्शन 2 आ रहा है दोस्तों। तो फ्रेंड्स आपको ऑप्शन 2 में जाके टिक करना है। तो फ्रेंड्स देखिए, जैसे ही आप ऑप्शन 2 में जाते हैं, यहाँ पर एप्लीकेंट नंबर 1 का डिटेल आपको मांगता है दोस्तों। तो फ्रेंड्स आपको पहले पहले सैल्यूटेशन में जाना है। इसमें जो भी हैं जी, कुमार है, कुमारी है, मिस्टर, मिसेस, श्री, श्रीमती जो भी है वो इसमें आप डाल सकते हैं। सपोज़ यहाँ पे इसकी अच्छी बात ये दोस्तों, जो भी आप यहाँ पे नाम डालेंगे इंग्लिश में वो बाय डिफ़ॉल्ट आपको नीचे मराठी में चेंज हो जाएगा या पकड़ लेगा। सपोज़ मैं अपना नाम डाल लेता हूँ इसमें, ठीक है दोस्तों। जैसे ही मैं इसमें नाम डाल देता हूँ, मैं इसमें नेक्स्ट इसमें सेलेक्ट कर रहा हूँ। देखिए दोस्तों, खुद ब खुद इस इंटरनेट में इसमें आपको नेम इसमें मराठी में चेंज हो गया दोस्तों, तो आपको टाइप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है दोस्तों, फादर्स नेम आपको डालना पड़ेगा, फादर्स सैल्यूटेशन में आपको नाम डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप इसमें नाम डाल दीजिए। ठीक है दोस्तों, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है उसमें आप डाल दीजिएगा। इसमें पहले पहले आप यस सेलेक्ट कर लीजिए दोस्तों। मैं स्लोली स्लोली जा रहा हूँ दोस्तों, ताकि आप आराम से इसको देख सकें और इसको अप्लाई भी कर सकें। ठीक है दोस्तों, तो जो भी इसमें डेट आपको बर्थ है उसमें आपका एज यहाँ पे खुद ब खुद यहाँ पे कैलकुलेट कर लेगा दोस्तों। जेंडर में मेल फीमेल, ऑक्यूपेशन में दोस्तों आपको देखना है कि जो भी आपका ऑक्यूपेशन है वो आपको इसमें लिखना पड़ेगा। सपोज अगर आपका बिजनेस है तो बिजनेस, डॉक्टर है तो डॉक्टर, इंजीनियर है तो इंजीनियर, गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय, हाउस वाइफ है तो house wife, lawyer, nurse, private sector. ठीक है दोस्तों, ये सब जो भी है इसमें स्टूडेंट है तो आप स्टूडेंट टाइप कर सकते हैं। यहाँ पर आपका वन सेक्शन पूरा हो जाएगा दोस्तों। उसके बाद आ रहा है दोस्तों सेकंड सेक्शन। सेकंड सेक्शन दोस्तों applicant address as per the document. तो जो भी आपका एड्रेस है यहाँ पे आप डाल दीजिए दोस्तों, जो भी इसमें आपका बिल्डिंग वगैरह का नाम है। ठीक है दोस्तों, सपोज ये इसमें आप डाल दीजिए, इसमें आपको डालना पड़ेगा आपका जो बिल्डिंग का नाम है, इसमें जो आपका बैरक नंबर है वो आप डाल दीजिए।
रूम नंबर इसमें आपका है जो भी आप इसमें डाल दीजिए। स्ट्रीट का जो भी नाम है, जो भी रोड का नाम है उसमें डाल दीजिए। ठीक है दोस्तों, स्ट्रीट जैसे इसमें मेन बेनिफिट वही है कि इसमें मेन बेनिफिट वही है दोस्तों कि जो भी आप टाइप करते हैं उसमें आपका आ जाता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से जैसे जैसे आप लिखते जाएंगे यहाँ पर ये पकड़ता जाएगा। सेक्शन आपको लिखना पड़ेगा, जो भी बिल्डिंग है वो आप इसमें नाम डाल दीजिएगा। लैंडमार्क बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों, ताकि इजीली सामने वाले को एड्रेस मिल सके ये कि आपके ऑपोजिट में क्या है, घर के नज़दीक में क्या है, जो फेमस जगह है मतलब इसमें आपको डालना पड़ेगा। इसमें जो जो स्टार जहाँ पे दिया हुआ है दोस्तों रेड में, वो आपको कंपलसरी इसमें डालना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, सपोज इसमें मुंबई सिटी का है तो बॉम्बे सिटी में आपको डालना पड़ेगा, मुंबई सबर्बन, मुंबई सबर्बन। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ तक आप पहुँच गए होंगे। इसमें और आगे मैं आपको बता देता हूँ, जैसे आपका इसमें तालुका जो भी आपका आता है वो आपको डालना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, जैसे मेरा उल्हासनगर में है तो उल्हासनगर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन में आ जाएगा। जो भी आपका शहर का पिन कोड है वो भी कंपलसरी आपको डालना पड़ेगा दोस्तों। इसके बाद थोड़ा सा और आगे जाता हूँ दोस्तों मैं, यहाँ पे मोबाइल नंबर और यूज़र नेम वेरिफिकेशन बहुत ज़रूरी है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो जैसे आप इसमें मोबाइल नंबर आप इसमें डालेंगे, यहाँ पे सेंड OTP आपको करना पड़ेगा। जो भी आपको उसमें OTP आएगा उसमें आपको वन टाइम पासवर्ड डालना पड़ेगा। और फ्रेंड्स, पैन कार्ड और आपका आधार कार्ड नंबर इसमें कंपलसरी नहीं है, लेकिन आपको डालना पड़ेगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो जो भी यूज़र नेम आपको बनाना है दोस्तों इसमें आप इसमें बना सकते हैं। इसमें यूज़र नेम मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि जो भी आपका ईमेल आईडी है वो आप इसमें डाल दें, ताकि आपको यूज़र नेम याद करने की ज़रूरत नहीं पड़े। नीचे आपका ईमेल आईडी आपको डालना ही पड़ेगा @gmail.com जो भी है। ऊपर आपको यूज़र नेम आपको क्रिएट करना पड़ेगा इस वेबसाइट के लिए। पासवर्ड जो भी आपको ईजी है आपको याद रखना है, आप कर सकते हैं। सबसे मेन बड़ी बात दोस्तों, जो अपलोड फोटोग्राफ है इसमें आपको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा दोस्तों। ये फ़ोटो जो आप अपलोड करेंगे यहाँ पे, इसमें कुछ साइजेस दिए हुए हैं, कुछ कंपनी इसमें क्राइटेरिया दिया हुआ है। सबसे पहले बोले दोस्तों, the size of the photograph shall be between 5 KB to 20 KB। ये साइज़ का फ़ोटो होना चाहिए दोस्तों, ये KB का होनी चाहिए। और जो फोटो होना चाहिए वो JPG file में होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, इसमें जो विड्थ होनी चाहिए वो इसमें आपको 160 मेगापिक्सल होनी चाहिए दोस्तों। उसमें जो हाइट ऑफ the photograph होनी चाहिए वो होनी चाहिए 200 से 212 पिक्सल होनी चाहिए दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो ये आपको फोटो यहाँ पे इसमें आपको अपलोड करना पड़ेगा, यहाँ पे चूज फाइल में जाके। ठीक है दोस्तों, जैसे आप उसको अपलोड कर रहे हैं उसके बाद आपको यहाँ पे आपकी फ़ोटो आपको दिखा दे देंगे दोस्तों। ऐड फोटो में जाके चूज फाइल में जाके उसमें आपको ऐड करना पड़ेगा।
इसके बाद आता है दोस्तों proof of identity. Proof of identity में जैसे ये आपका JPG file होना चाहिए। इसमें जैसे कि अगर आपका पैन कार्ड है, अगर वोटर ID card है, पासपोर्ट है, आधार कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस है, गवर्नमेंट का है या कोई भी है, इसमें आपको जो भी आपको इसमें डालना है आप इसमें डाल दीजिएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, उसमें प्रूफ ऑफ एड्रेस है दोस्तों। प्रूफ ऑफ एड्रेस में दोस्तों अगर आपको इसमें भी JPG file होना चाहिए, ये यहाँ पे भी देखिए दोस्तों एक क्राइटेरिया दिया हुआ है, the size of the document between 75 KB to 100 KB, और उसमें भी दिया हुआ है कि 75 KB to 100 KB। तो यहाँ पे आप ड्राइविंग लाइसेंस ऐड कर सकते हैं, वोटर ID add कर सकते हैं, property, water bill, electricity bill. यहाँ पे आपको टिक करके रजिस्टर करना पड़ेगा दोस्तों। तो ये बहुत ही ईजी है दोस्तों। अगर आपको मेरा ऐप आपको अच्छा लगा हो, अगर आपको मेरा पूरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं। Thank you for watching videos.